कि दिल थाम के बैठो पिक्चर अभी बाती है देखा है कितनी बार तीन बार कितनी बार कितनी बार को यूटूब चला नहीं था इसे देखे कितनी बार कितनी बार हम लोग बहुत बार देख लिए क्योंकि कमाल का वो टीजर है और फिलिम भी कमाल की वो बना रहे है कितनी बा बहुत बहुत बार देख तो इस ने उन्होंने बहुत कमाल का ओ परफॉब्स किया और मेहनत कि आ और पब्ली का बहुत तरह प्यार पार है और अपने मेहनत के दम पे इस फिल्म तो अभी बना ही सब्सकार में नीजू स्वागत करता हम सभी का अपनी चैनल भोजपुरी गौसिप पे तो चियां चटपटी और मज़ेदार बाते हमेशा करता हूं वाइस सब कैमरामेन इस सब्सक्राइब करता है जोड़ा से सब्सक्राइब तो यहीं पर रुखते हैं और फोन लेते हैं FREE लेकिन पूछेंगे पहले इन लोगों से कि बाई क्या चल रहा है और सबसे पहले सवाल यह हुआ कि किस-किसस नश्च्टु टीजर किस लोगों ने देखा देखा कितनी वारा कम सा कितनी बार बहुत बार देख लिए क्योंकि कमाल का ओड़ीजर है और फिल्म कमाल कि वह बना रहा है कितने बार हम तो अदीना तो बहुत ही बार देख चुका है क्योंकि गाउं में आये तो सोचे गाउं वालों से पूछते कि खिषाडी लाली अदब का लाइफ स्टाइल कैसा है और टीजर के बारे में कि तो टीजर कैसा लगा आपको सबसे पहले तो आप बताइए कैसा बहु और उसके बाद हुआ लेलकेप्तर के शीन आती है। मतलब कितनी तरीब कर दें उतने कम है ब्रास मैं अब पिक्चरी बाकी है। फीक्चरी बाकी है ये उन्होंने बहुत कमाल कौख परफ़ॉमेंस चीया और महनत किया है और पब्ली के बहुत तरह प्यार पा रहे हैं वह अपने मेनद के दम पे गड़िया चला रहे हैं भजपूरि में अभी जो स्ट्टीजर आया है माने बहुत आप पूरा पानी वानी में घुमा रहे हैं एक याद क्यूंकि फिल्म जो टीजर है उसका क्रेज अभी से ही सोसल मीडिया पर देखने को मिला लेकिन खास बात इसलिए भी है क्योंकि यह जो सारे घुनोंने घुली डंटा खेला आई अग इन लोगों ने खिसाडी झी के साथ कंचे खेला यहाँ बहुत खेले हैं और बोचपुरी इंडस्ट्री में भी पफर्मेंस करते हैं और फिल्डिंग करते हैं हुआ कर लेते हैं और जब एक्टिंग करते हैं तो भाइटिंग कर लेते हैं और इसलिए ऑब वोस्कूरी में नमर वन है अपने मेहनतार और पबलीक प्यार पाकर इंजस्टिर में our own पे हैं और रहेंगे च्चिंगpsy उनसार सब्सक्राइब करते हैं और कमाल को परफर्मेंस करते और महिनत करते हैं आप नहीं हम आप बात बताइए आपको क्या लगता है आप लोगों सभी लोगों को संघर्ष तू देखना चाहिए लोगों को की नहीं चाहिए एक सब्सक्राइब करते हैं लेकिन वहां भी सब लोग चर्चा में एक दम संघर्ष का इंतजार सब लोग एक बात बताएए आप सभी लोग जो गाव वाले हैं किसाडी लाली आदेब को फिल्म आएगी तो प्रमो करने वाले जो जो बाहर बाहर जो है या पिर है आप करने वाले है कि नहीं आप सबसे ज्यादा बजट का फिल्म है और आदमी को हॉल तक जा कर देखना चाहिए वह भौशपूरी को बढ़ावा मिलेगा बढ़ावा मिलेगा तो बहुत सिंपल सी बात है टीजर रलीज बर और खास बात यह सक्स जो दिखे रहे ना इनको यूटूब यूटूब चलाना नहीं आता यहीं बता हैं तो आप से पूछ रहें कतना दिन में महलवा तैयार की जगाजी छे माईना में आप कर रहे हैं तो दूसल में तो लोकुट अलग तो लगए था काम थोड़ा सो लोग सब्सक्राइब बिल देघर जान क्या आए वह फिल्मों के लिए भी किया जा रहा है जैन यह दिसस्तारिटाइं के लिए उस तरीके पर फिल्म को लेकर इधर का लोकेशन उसको पूरा तरीके कसे भरपूर करने की कोशिद कि बहुत बढ़ी बन रहा है तो एक दिन अगली वार खालेंगा अगर में भी लॉक्डाउं नो लगए अगर कोहीं लॉग जाता है तो उसमें शूटिंग भी होगा उसे प्लाइन के उसमें सब्सक्राइब लोग में तो पतना को में रहेंगे अब आप लोग को बराबर का वहीं आना पर एक तो भाई सिंपल सी बात है कि साडी जी का जो घर अब देट यहीं है कि यह है ठेकेदार साव और पवन पांडे भी आने भी कन्फर्म कर दिया कि भाईया गाने की शूटिंग और एलबम की शूटिग रहा हो सकता है फिल्मों के भी शूटिंग आपको यहीं पर खेसाडी फिल्म सिटी के नाम से जो चर्चा है उस पर कही न पूरा गाउं पलट के उनके पास मिलने के लिए चला जाता है उतना उसमें खासियत है और हम लोग जाते भी हैं लोग तो बहुत अच्छे से मिलते हैं और कहने का मतलब है कि वह कभी जाती पाती और धर्म का नहीं देखते हैं क्योंकि उन्होंने बच्पन से कीरकेट भी और किरकेटर कोई जात पात नहीं देखता है क्योंकि एगारे खेलाडी एगारत जगाओं के एगारे काश्ट के होते हैं और एक ही बोतल से हम लोग पानी पीते हैं तो ठीक उसी परकार भुश पूरी इंडर्शी में भी जब वो शूटिंग करते हैं तो टेक्निसियन दू पिक्चर अभी बाकी है तो सिंपल सी बास है पिक्चर अभी बाकी है तीजर जाकर देखिए मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद